जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 6 जनवरी 2021। इस वीडियो में बात करेंगे डेली के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि है आपके लिए एक साल का और आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जामों को। आप इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी आप अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक जो कि हमारा एडीबी है, असम में बिजली उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए कितने करोड़ डॉलर का कर्ज देगा? तो एशियाई विकास बैंक जो है उसने असम में बिजली के उत्पादन को बढ़ाने के लिए जो है वो 23.1 करोड़ डॉलर देने का जो है वो समझौता किया है असम की राज्य सरकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रतिष्ठित गायक मैरी मार्टसन का 78 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो ऐसे कौन से देश के प्रमुख गायक थे? तो उस देश का नाम है इंग्लैंड, जिनका 78 वर्ष की उम्र में ही हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट वन है, रेल मंत्रालय ने हाल ही में किनके लिए किराए में मिलने वाली छूट को बंद कर दिया है? तो जो हमारा रेलवे मंत्रालय है उन्होंने खिलाड़ियों को मिलने वाली छूट जो है उनके किराए में जो है वो उसको समाप्त कर दिया है, मतलब कि अब खिलाड़ियों को छूट नहीं मिलेगी। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हाल ही में रेलवे के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, उनका नाम क्या है। नेक्स्ट वन है, एशियाई विकास बैंक एडीबी ने किस राज्य में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 10 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हिमाचल प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 10 मिलियन डॉलर का समझौते के ऊपर जो है वो हस्ताक्षर किए हैं। और अभी मैंने आपको बताया कि असम की सरकार के साथ भी उन्होंने एक समझौता किया है बिजली के उत्पादन को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस केंद्रीय मंत्री ने वर्चुअल एग्री इंडिया हैकाथॉन 2020 का उद्घाटन किया है? तो ऐसे कौन से मंत्री हैं? तो उनका नाम है नरेंद्र सिंह तोमर। उन्होंने एग्री इंडिया हैकाथॉन 2020 का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में हिंद महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बड़ा बेड़ा तैनात किया है? तो ऐसा कौन सा देश है? उस देश का नाम है चाइना। तो जिसने अभी हाल ही में जो हमारा हिंद महासागर है वहाँ पर पानी के अंदर बीचों बीच ड्रोन का एक बेड़ा जो है वो तैनात किया गया है चाइना के द्वारा। नेक्स्ट वन है, किस राज्य सरकार ने किसानों की आय को दोगुना करने हेतु एक विशेष कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है? तो उस राज्य सरकार का नाम है यूपी। उत्तर प्रदेश ने किसानों की आय को दुगना करने के लिए एक स्कीम लॉन्च की है।
आपको कमेंट में बताना है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी का नाम क्या है और वो किस पार्टी से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है? तो ऐसा कौन सा देश है जिसने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द बदल दिया है? तो उस देश का नाम है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने जो है अपना जो उनका national song national sorry anthem है, उसमें जो है उन्होंने अपना एक वर्ड चेंज कर दिया है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो भारत का नेशनल एंथम है जन गण मन, वो कहाँ से लिया गया है और किसके द्वारा ये लिखा गया है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमारे सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram, WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आप जरूर जुड़ें, इसमें आपको मिलेंगी डेली की डेली करंट अफेयर की वीडियो, साथ में free of cost PDF, study materials और, और साथ में आपको मिलेगा जॉब से रिलेटेड अलर्ट। आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं सी एच एस एल और एम टी एस का, साथ में हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जो कि रहेगा मिशन 2021 के लिए। सो जल्दी से जल्दी Vijaypath Defence Education में आप अपना हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।